हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, तो चलिए हम लोग कंपाउंड इंटरेस्ट की एक और स्पेशल क्लास आपके लिए लेकर आए हैं, जिसमें हम इस तरह के प्रश्नों को डील करेंगे कि यदि एक धनराशि पर चार प्रतिशत वार्षिक दर पर, दर पर दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज अगर दिया हुआ रहे और आपसे प्रश्न पूछे कि उसी दर पर दो वर्ष का साधारण ब्याज, इससे भी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आज हम लेकर आए हैं। पहले हम शुरुआत इस तरह के प्रश्नों से करते हैं। उम्मीद है कि हंड्रेड परसेंट हम आपको समझा पाएँ, क्योंकि कंपाउंड इंटरेस्ट एक ऐसा चैप्टर है जिसमें बच्चे थोड़ा सा दूर भागते हैं इस चैप्टर से। नहीं, हमने पहले भी बोला था कि कंपाउंड इंटरेस्ट से स्टूडेंट्स जो है वो थोड़ा सा दूर भागते, इग्नोर करके चलते हैं, उन्हें लगता है कि नहीं बन पाएगा, पर ऐसा बिल्कुल नहीं है। बने रहिए, एक बहुत ही बेहतर कॉन्सेप्ट हम कंपाउंड इंटरेस्ट में आपको देने वाले। तो कह रहे हैं एक धनराशि है, वो चार प्रतिशत वार्षिक दर पे दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज दिया हुआ है। हमें पता है कि सी आई बराबर जो फॉर्मूला होता है वो होता है P into one plus R बटे सौ to the power T minus P. यही है ना, यही है ना कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला, चक्रवृद्धि ब्याज का, बिल्कुल यही फॉर्मूला है, ठीक है। तो आपसे जो प्रश्न के अकॉर्डिंग कहा गया कि यदि एक धनराशि, देखिए इसको हम शॉर्टकट से भी कर सकते हैं, लेकिन हमारा मानना है कि शॉर्टकट आप बाद में बनाएंगे, पहले आपको बेसिक नॉलेज तो होना चाहिए कंपाउंड इंटरेस्ट का, इसीलिए हम बिल्कुल बारीकी से पढ़ा रहे हैं आपको कंपाउंड इंटरेस्ट। तो कह रहा है यदि एक धनराशि जो है वो चार प्रतिशत वार्षिक दर पर दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ दो है, आपको दिया हुआ है चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ दो रुपया दिया हुआ है, तो दो रह एक सौ दो हमने यहाँ पर लिख डाला। मूलधन हमें चाहिए फिलहाल, क्योंकि देखिए जब आपको उसी प्रश्न कह रहा है तो उसी दर पर दो वर्ष का साधारण ब्याज, तो इसके लिए इस प्रश्न में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है वो है मूलधन। पहले रहेगा तब तो साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज, वो अलग बात है कि चक्रवृद्धि ब्याज प्रश्न में दिया हुआ है, लेकिन चक्रवृद्धि ब्याज दिया हुआ है और साधारण ब्याज चाहिए तो मूलधन तो पहले चाहिए ना। तो हम यहां से कोशिश कर रहे हैं कि हमें पी की वैल्यू निकले। दो वर्ष यदि एक धनराशि, वो जो धनराशि है जिसको हम पी कहते हैं, इसकी इसकी तलाश में अभी फिलहाल हम चुक, चल चुके हैं। एक धनराशि पर चार प्रतिशत वार्षिक दर पर दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ दो है, तो कौन सी धनराशि, यही चीज हमें फाइंड आउट करना है। इंटू वन प्लस कितना परसेंट, चार परसेंट है ना, चार बटे सौ और दो वर्ष का है, माइनस पी कर दीजिए, पच्चीस बार में कटेगा, यानी एक सौ दो बराबर पच्चीस और एक छब्बीस बटे पच्चीस गुने छब्बीस बटे पच्चीस, ये पी है ना, एक सेकेंड, पी इंटू छब्बीस बटे पच्चीस का स्क्वायर, अब बटे माइनस पी, एकदम ध्यान से देखिएगा, एक सौ दो बराबर, ठीक है, ये हो जाएगा छब्बीस का स्क्वायर होता है छह सौ छिहत्तर, यानी छह सौ छिहत्तर, ठीक है, छह सौ छिहत्तर और आगे पी लगा हुआ है तो पी बटे छह सौ पच्चीस, पच्चीस का स्क्वायर छह सौ पच्चीस, अब माइनस पी, तो one zero two is equal to छह सौ छिहत्तर में आप क्या घटाइएगा, जैसे एलसीएम आप लीजिएगा, मान लीजिए कि यहाँ पर अगर हम एलसीएम लेते हैं छह सौ पच्चीस, ठीक है, तो छह सौ छिहत्तर पी में आप घटाइएगा 625 गुने पी 625 पी, ठीक है। तो अब आप बताइए कि 102 बराबर ये 676 में 625 गया, हमारे हिसाब से होगा इक्यावन पी, यानी इक्यावन पी बटे, ठीक है, इक्यावन पी बटे 625। तो ये कितने बार में कटेगा, ये आपका कट जाएगा दो बार में, इक्यावन दूनी 102 और ये भाग में है तो पी बराबर साढ़े बारह साढ़े छः, छः सौ पच्चीस दूनी छः दूनी बारह सौ पचास। ये हमारा सिर्फ मूलधन आया। अब हमको कह रहे हैं कि इसी दर पर इसी समय का साधारण ब्याज ज्ञात करिए, यानी एसआई ज्ञात करने के लिए कौन सा फॉर्मूला होता है सर? साधारण ब्याज के लिए फॉर्मूला होता है P R T by hundred, ठीक है। तो पी आपको पता चल चुका है 1250, rate of interest, rate of interest चार परसेंट कितने वर्ष के लिए, ठीक है, रेट ऑफ इंटरेस्ट चार परसेंट दो वर्ष के लिए डिवाइडेड बाई हंड्रेड कर दीजिए, जीरो से जीरो कैंसिल, दो पचे दस, पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चक सौ। का ऑप्शन में देखिए हमने कुछ नहीं किया, थोड़ा सा हम इसको लंबा लेकर गए इसलिए ताकि देखिए ट्रिक आपको तब समझ में आएगा जब आपको कॉन्सेप्ट पता रहेगा, ठीक है। एक स्पेशल क्लास हम कंपाउंड इंटरेस्ट के ऊपर सिर्फ ट्रिकी स्पेशल रखेंगे, लेकिन वो चीज़ तब समझ में जाएगा आएगा जब आपको बिल्कुल बेसिक पता रहे। सवाल क्या था कि एक धनराशि है, वो कौन सी धनराशि हमें नहीं पता, चार प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज जो हो जाता है वो 102 हो जाता है। तो हमें चक्रवृद्धि ब्याज दिया हुआ था, रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया हुआ है, टी दिया, हमें पी की वैल्यू चाहिए, तो चक्रवृद्धि ब्याज की जगह पर चक्रवृद्धि ब्याज लगा दिए, ये वाला फॉर्मूला लगाए, और चक्रवृद्धि ब्याज बराबर फॉर्मूला होता है P into one plus R बटे सौ to the power T minus P करेंगे तो चक्रवृद्धि ब्याज निकलेगा। तो फाइनली जो हमने सॉल्यूशन किया, ये तो नॉर्मल सॉल्यूशन है, पी का वैल्यू हमें मिल गया कि सर मूलधन 1250 है। अब कह रहे हैं इसी, देखिए कह रहे हैं तो उसी दर पर दो वर्ष का साधारण ब्याज, तो साधारण ब्याज ज्ञात करने के लिए हमें मूलधन चाहिए, तो ऐसा ही बराबर P R T by hundred, P मिल चुका है, आर वही है, टी वही है, हंड्रेड कर दिए। फाइनली जो हमारा ब्याज मिला, साधारण ब्याज मिला, ये आपका क्या मिला, एस आई, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि सेम डेट और सेम रेट के हिसाब से साधारण ब्याज जो है वो चक्रवृद्धि ब्याज से छोटा होता है, क्योंकि साधारण ब्याज मूलधन पर लगता है। Point to be noted my dear student, साधारण ब्याज सिर्फ और सिर्फ मूलधन पर लगता है। अगर आपका पहले वर्ष में पचास रुपया ब्याज लगा तो अगले वर्ष में भी पचास रुपया लगेगा, ये होता है साधारण ब्याज। लेकिन पहले वर्ष में पचास लगे और अगले वर्ष में बढ़ के लगेगा, क्यों? क्योंकि जो पचास रुपया आपका लगा ना उसके ऊपर भी ब्याज, मतलब साधारण ब्याज जो है वो मूलधन पर लगता है, चक्रवृद्धि ब्याज मिश्र धन पर लगता है। मिश्र धन को हम कहते हैं मूलधन प्लस ब्याज। तो ध्यान से देखिएगा, ये बहुत ही बारीकी से हमने पढ़ाया है। हम चाहते हैं कि एक बेहतर कॉन्सेप्ट दे ताकि लोगों को आप समझा भी सके।
ठीक है जी हाँ। तो चलिए ये 21 नंबर क्वेश्चन से हमने आज शुरुआत करा था। ये 22 नंबर क्वेश्चन बिल्कुल एकदम अद्भुत तरीके से अगर इस प्रश्न के भी सॉल्यूशन की बात करें, कह रहे यदि एक धनराशि दो वर्ष का 12% वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज, देखिए फिर से चक्रवृद्धि ब्याज दिया हुआ है और आपको दो वर्ष का साधारण ब्याज चाहिए, तो चक्रवृद्धि ब्याज दिया हुआ है उसी दर पर उसी समय का साधारण ब्याज चाहिए, तो मूलधन तो पहले पता हो my dear student, तो पहले हम ज्ञात करेंगे मूलधन, और मूलधन कैसे, पहले चक्रवृद्धि ब्याज बराबर फॉर्मूला लगाइए, P into one plus R बटे सौ। देखिए इसको आप और शॉर्टकट कर सकते हैं, वन प्लस आर बटे सौ को सौ प्लस आर बटे सौ भी लिखिएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, टी माइनस पी करिएगा तो चक्रवृद्धि ब्याज। आपको सी आई दिया हुआ है पच्चीस सौ चौवालीस रुपया, तो हमने पच्चीस सौ चौवालीस कर दिया। पी की वैल्यू हमें चाहिए वन प्लस सौ प्लस आर करेंगे तो आर की वैल्यू बारह बटे सौ, और ये कितने वर्षों के लिए, दो वर्षों के लिए, और माइनस माइनस कितना, माइनस पी। अब देखो ये हो गया पच्चीस सौ चौवालीस ही रहने दो, यहाँ से हमें पी का वैल्यू निकलेगा, तो ये हो जाएगा पी गुने एक सौ बारह बटे सौ इंटू एक सौ बारह बटे सौ माइनस पी। काट लीजिए, अट्ठाईस चक बड़ियोतल से पच्चीस चक सौ, अट्ठाईस चक बड़ियोतल से पच्चीस चक सौ। यहाँ ध्यान दीजिए पच्चीस सौ चौवालीस बराबर अट्ठाईस गुने अट्ठाईस कितना होता है, अट्ठाईस गुने अट्ठाईस होगा अठी अठी चौसठ, हाथ में रहा छः और आठ दूनी सोलह, छः बाईस, अट्ठाईस दूनी छप्पन, चार छः दो आठ, सात सौ चौरासी। चलिए तो ये ऊपर सात सौ चौरासी होगा ना गुने पी, तो हम लिख दे सात सौ चौरासी पी बटे पच्चीस गुने पच्चीस, तो सबको पता है छः सौ पच्चीस माइनस पी, तो नीचे एक लेंगे तो पच्चीस सौ चौवालीस बराबर आपका छः सौ पच्चीस एल सी एम हो गया, तो सात सौ चौरासी पी और ये तिरछा तिरछी गुना एल सी एम में छः सौ पच्चीस गुने पी, छः सौ पच्चीस पी होगा ना, लासा मासा आता है ना, ये मत पूछिएगा सर कैसे किया हमने। तो पच्चीस सौ चौवालीस बराबर सात सौ चौरासी में छः सौ पच्चीस घटाएंगे, हमको लगता है कि एक सौ उनसठ नहीं, चौदह में से पाँच गया नौ और सात में से पाँच गया, सात में से दो गया पाँच, एक सौ उनसठ पी बटे छः सौ पच्चीस। अब देखो एक सौ उनसठ भागे पच्चीस सौ चौवालीस करेंगे, थोड़ा सा फ़ोन का भी यूज कर लीजिए, हालांकि इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, लेकिन कभी-कभी पच्चीस सौ चौवालीस भागे one five sorry one five nine, ये कटेगा सोलह बार में। कितने बार में कटेगा my dear student? आप इसको ऐसे काटिएगा ना, ये सोलह बार में कटेगा, यानी P की वैल्यू की बात करें, ठीक है, तो P का कितना वैल्यू निकला, ये भाग में इधर गुना में, यानी सोलह गुने छः सौ पच्चीस करेंगे, ठीक है, सोलह गुने छः सौ पच्चीस करेंगे, तो आइए हम देखते हैं, ठीक है, 625 करेंगे तो P की, एक सेकेंड, 16 गुने 625 करेंगे, 16 बार भी कटा ना, हाँ जी, 16 गुने 625 करेंगे तो आपका जो आएगा P का वैल्यू वो आएगा 10,000, ठीक है। तो ये मूलधन क्या निकला, सबसे पहले इस तरह के प्रश्नों के लिए सबसे पहले मूलधन, जब मूलधन ही नहीं पता है तो कैसे साधारण ब्याज निकालिएगा। अब हमें पूछ रहा है इसी दर पर इसी समय के लिए साधारण ब्याज, एस आई बराबर पी आर टी, मूलधन गुने समय गुने दर बटे सौ। पी आपको, आपको पता है कि प्रश्न में मूलधन 10,000 है, रेट ऑफ इंटरेस्ट 12% है, समय 2 वर्ष से डिवाइडेड बाई 100 करेंगे, डबल जीरो से डबल जीरो, बारह दूनी चौबीस पर दो गो जीरो। देखिए माय डियर स्टूडेंट, है ऑप्शन में 2400 रुपये, क्यों नहीं रहेगा, बिल्कुल रहेगा, एकदम गारंटी के साथ रहेगा। है बढ़िया सवाल। तो ऐसे प्रश्न कंपाउंड इंटरेस्ट में पूछे जाते हैं और ये एक बेसिक कॉन्सेप्ट है। अगर आप चाहते हैं कि सर इस चीज़ को ट्रिकी बताएं तो बिल्कुल हमारी एक बहुत ही स्पेशल वीडियो आ रही है कंपाउंड इंटरेस्ट पे, जिसमें सिर्फ और सिर्फ ट्रिक का भंडार होने वाला है, मतलब इतना लंबा लेकर नहीं चलेंगे। अब आपके मन में ये भी विचार आया कि सर जब ऐसी बात है तो फिर इतना लंबा क्यों लेकर जा रहे हैं? हम इसलिए लेकर जा रहे हैं ताकि जीवन में आपको अगर कोई इस चीज़ को एकदम क्लियरिटी चाहिए, मान लो कोई पूछ दे आपसे क्लियरिटी, ठीक है एग्जाम के लिए ये थोड़ा सा एक दो स्टेप लंबा हो गया, लेकिन नॉलेज नहीं रहेगा तो ट्रिक भी भूल जाइएगा। इसलिए पहले नॉलेज फिर ट्रिक की कॉन्सेप्ट पक्का। अगला जो हमारा सेशन रहेगा वो स्पेशल ट्रिक रहेगा, जिसमें विदाउट पेन पेपर हम बहुत कम टाइम में, मतलब इसका 50% टाइम भी नहीं लगेगा, इस प्रश्न को हम डील कर पाएंगे। लेकिन बेसिक तो होना चाहिए ना आपके पास। यहाँ तक समझे सब लोग? कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। ये दो प्रश्न बहुत ही स्पेशल था। यदि किसी धनराशि पर 4% वार्षिक दर पर 2 वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज संतानवे दशमलव नौ दो रुपया हो तो उसी धनराशि पर उतने वर्ष का साधारण ब्याज। देखिए साधारण ब्याज तब निकालेंगे जब हमें मूलधन पता रहेगा। तो चक्रवृद्धि ब्याज बराबर फॉर्मूला होता है P into one plus rate of interest क्या, दर बटे सौ और पा, पर पावर टू माइनस पी, यही है ना। अब फॉर्मूला लिखना छोड़ दिए, ठीक है, अब जो है वो फॉर्मूला लिखना छोड़ दिए, अब डायरेक्टली कर दिए सी आई। अब आपको पता है कि सी आई गिवन है हमें 97.92 बराबर पी इंटू, ये 25 बार में कटेगा, 25 और एक 26 बटे 25 का स्क्वायर माइनस पी। देखो 97.92 है, 92 बराबर पी इंटू, देखो 25 26 गुने 26 जो होता है, 25 गुने 25 625, 26 का स्क्वायर करेंगे तो 676 पी हो जाएगा बटे 625, क्योंकि 25 का स्क्वायर 625 minus P. 97.92 is equal to, ये नीचे में एक तो एलसीएम हमारा हो जाएगा 625, तो ये हो जाएगा 676 माइनस एक बार में छः सौ, सॉरी छः सौ छिहत्तर पी होगा, छः सौ छिहत्तर पी माइनस छः सौ पच्चीस गुने पी, छः सौ पच्चीस पी, ठीक है, तो ये हो जाएगा 97.92 is equal to छः सौ छिहत्तर में 625 गया इक्यावन पी बटे छः सौ पच्चीस, ठीक है। तो यहाँ पर हमको क्या करना है, थोड़ा सा हमें समय दीजिए, हम इसलिए कैलकुलेटर यूज़ कर लेते हैं थोड़ा बहुत, क्योंकि हम चाहते हैं कि क्वेश्चन टाइम टू टाइम बने, वो भी डीपली कॉन्सेप्ट के थ्रू। अगर आप इसको इसमें काटिएगा तो आएगा 1.92, तो P की वैल्यू 1.92 इंटू सिक्स टू फाइव करेंगे तो P की वैल्यू छः दस छः सौ पच्चीस गुने एक दशमलव नौ दो करेंगे तो आपको आएगा 1200। समझ में आ रहा है कैसे हुआ 1200? बहुत ही सिंपल था, इसको इसके साथ काटे तो एक दशमलव नौ दो बार में कटा और फिर ये भाग में ये भाग में इधर गुना में जाएगा तो P की वैल्यू आ गया 1200। अब आपको पूछ रहा है उसी राशि पर साधारण ब्याज, ठीक है, उसी राशि पर साधारण ब्याज पूछ रहा है, एस आई बराबर पी आर टी, पी की वैल्यू 1200, रेट ऑफ इंटरेस्ट 4%, समय 2 वर्ष का, डबल जीरो से डबल जीरो काट दीजिए, डबल जीरो बारह चक अड़तालीस दूनी छियानवे रुपया है ऑप्शन में। याद रखिएगा कि यदि चक्रवृद्धि ब्याज दिया रहे, दर दिया रहे, समय दिया रहे, ठीक है, और आपसे साधारण ब्याज पूछे, point to be noted my dear student, यदि चक्रवृद्धि ब्याज दिया रहे, ध्यान से सुनना हमारी बात, ध्यान से सुनोगे तो एक बेहतर कॉन्सेप्ट पाओगे। यदि चक्रवृद्धि ब्याज दिया हुआ रहे, समय दिया रहे, दर दिया रहे, अगर तीनों चीज गिवन हो और आपसे साधारण ब्याज पूछे तो सबसे बेसिक कॉन्सेप्ट यह माना जाता है कि पहले मूलधन निकालिए। और मूलधन तब निकलेगा जब आप मूलधन को यहाँ पर P मानेंगे, तो सी आई बराबर P into one plus R बटे सौ to the power T minus P करेंगे तो मिश्रधन में मूलधन घटाएंगे, क्या निकला, ब्याज निकला। तो ये ऐसे करके देखिए तीन प्रश्न था, तीनों सेम टू सेम, बस डिजिट चेंज चेंज था, इसलिए हमने इसके ऊपर तीन चार क्वेश्चन करवाए ताकि पहले में सीखें, भाई पहला नहीं तो दूसरा, दूसरा नहीं तो तीसरा, मतलब जब तक इसको तोड़ेंगे नहीं तब तक बिल्कुल कंफर्म है कि हम भी छोड़ेंगे नहीं, ठीक है। और ये तीन क्वेश्चन के बाद आपकी आपका जो माइंड है खुल गया होगा, आपने ये देखा होगा कि सर जो चक्रवृद्धि ब्याज है, ठीक है, और ये जो साधारण ब्याज है, ये साधारण ब्याज छोटा होता है हमेशा चक्रवृद्धि ब्याज पर, क्योंकि साधारण ब्याज मूलधन पर लगता है और चक्रवृद्धि ब्याज मूलधन और ब्याज दोनों के ऊपर यानी मिश्रधन के ऊपर लगता है। चलिए अगले प्रश्न की बात करें, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही उम्दा प्रश्न एक बार फिर से आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। सवाल बहुत ही बेहतरीन, सवाल कह रहे हैं कि यदि किसी धनराशि का साढ़े बारह प्रतिशत वार्षिक दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज 510 रुपया है तो उसी धनराशि पर उसी दर से उतने समय का सर। सिंपल सी बात है, चक्रवृद्धि ब्याज दिया रहे, समय दिया रहे, दर दिया रहे, पहले आप मूलधन निकालो और मूलधन निकलेगा एक ही फॉर्मूला लगाइएगा ना, सी आई बराबर P into one plus rate of interest है साढ़े बारह, साढ़े बारह को पच्चीस बटे दो लिख दे, पच्चीस बटे दो गुने सौ अप पावर टू, अब माइनस पी करेंगे तब ना मूलधन निकलेगा, क्योंकि ये तो फॉर्मूला मिसधन का हो गया, सी आई का ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। चलो कट गया पच्चीस चक सौ चार बार में। सी आई आपको दिया हुआ है कितना, हाँ पाँच सौ दस रुपये आपका सी आई दिया हुआ है, ठीक है, एक सेकेंड रुकिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर सी आई बराबर P into one plus R बटे सौ टू दी पावर टी कर दिए। तो यहाँ पर क्या करना है ना कि सी आई आपको दिया हुआ है पाँच सौ दस इंटू पी इंटू चार दूनी आठ और एक नौ बटे आठ, चार दूनी आठ प्लस एक, आठ प्लस एक नौ, नौ बटे आठ गुने नौ बटे आठ और माइनस पी कर दीजिए, ठीक है ना। देखिए यहाँ से पी की वैल्यू कैसे निकलेगा, आप चाहो तो इतना लंबा ना करके एकदम आराम से भी कर सकते हो कि सर सी आई पाँच सौ दस है, चार दूनी आठ और एक नौ बटे आठ का स्क्वायर करिएगा तो नौ बटे आठ का स्क्वायर करिएगा तो नौ का स्क्वायर इक्यासी, आठ का स्क्वायर चौंसठ माइनस पी। शॉर्टकट में चलिए थोड़ा सा, ठीक है, क्यों? क्योंकि सर चार दूनी आठ, ये तो चार दूनी आठ प्लस एक नौ बटे आठ, नौ बटे आठ का स्क्वायर करेंगे तो नौ का स्क्वायर इक्यासी, आठ का स्क्वायर चौंसठ, यानी पाँच सौ दस बराबर ये हो जाएगा इक्यासी पी बटे चौंसठ। और यहाँ पर देखिए कि अगर हम चौंसठ एलसीएम लेंगे तो यहाँ एक है ना, तो इक्यासी पी में चौंसठ पी गया, घटेगा ना, भिन्न का जोड़ घटा एकदम सिंपल वे में समझ में आ रहा है कैसे किए। यहाँ नीचे एलसीएम एक लिए तो चौंसठ बार में चौंसठ पी, तो 510 बराबर इक्यासी में से चौंसठ गया, हमको लगता होगा सत्रह पी बटे चौंसठ, ठीक है, सत्रह तीन इक्यावन, तीस बार में ये पी की वैल्यू चौंसठ गुने तीस, ठीक है, पी की वैल्यू चौंसठ गुने तीस करेंगे तो पी की वैल्यू मिलेगा चार तिया बारह, छः तिया अठारह और एक उन्नीस सौ बीस, ठीक है, ये पी की वैल्यू उन्नीस सौ बीस है। तो प्रश्न कह रहा है कि एस आई चाहिए, साधारण ब्याज चाहिए, एस आई बराबर P R T by hundred, P की वैल्यू उन्नीस सौ बीस, रेट ऑफ इंटरेस्ट पच्चीस बटे दो, क्योंकि साढ़े बारह परसेंट है, पच्चीस बटे दो, और कितने समय के लिए, दो वर्ष के लिए है ना, और डिवाइडेड बाई हंड्रेड करिएगा ना तो दो से दो कंप्लीट, सिंगल जीरो से सिंगल जीरो, पच्चीस, पाँच पच्चे पच्चीस, पाँच दूनी दस, और ये फिर दो से कटेगा तो नौ दूनी अट्ठारह और छः दूनी बारह, तो नौ पच्चे पैंतालीस, साढ़े पाँच सौ, छः पच्चे तीस, नौ साढ़े चार सौ, छः पच्चे तीस, चार सौ अस्सी रुपये है ऑप्शन में, तो थोड़ा सा लेवल तो जाएगा। कंपाउंड इंटरेस्ट आप पढ़ रहे हैं, ये इस इस चैप्टर को माना गया कि ये अरिथमेटिक का सबसे अंतिम चैप्टर, एडवांस का नहीं, अरिथमेटिक का। तो कंपाउंड इंटरेस्ट को जो है वो अरिथमेटिक का सबसे अंतिम चैप्टर माना जाता है, उसके बाद आपका अरिथमेटिक कंप्लीट माना जाता है। अगर आपने सिलेबस अच्छे से देखा होगा अरिथमेटिक का, तो कंपाउंड इंटरेस्ट को अरिथमेटिक का सबसे अंतिम चैप्टर माना जाता है। तो भाई अंतिम चैप्टर है तो थोड़ा बहुत दमखम तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो आज जितने भी प्रश्न है वो सारे इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। थोड़ा सा हम जानबूझकर बारीकी से पढ़ा रहे हैं ताकि आपको समझ में आए। अगला सेशन ट्रिकी होगा, पक्का प्रॉमिस। ट्रिक तब समझ में आएगा जब बेसिक नॉलेज होना चाहिए, और ये बेसिक नॉलेज आपके लिए है। चलिए 25 नंबर हमको बना कर दिखाइए, 10 सेकेंड का समय। यदि कोई राशि तीन वर्षों में 2700 से बढ़कर 6400 हो जाती है, देखो ध्यान से, कोई धनराशि 2700 से बढ़कर हो गया 6400। ध्यान रखना कि कौन ब्याज है, कौन मूलधन है, कौन मिश्रधन है। आपने अमाउंट लगाया 2700, मतलब कोई धनराशि ऐसे थोड़ी कि रखे रखे मतलब बढ़ जाएगा, किसी चीज में निवेश किया होगा। तो कह रहा है कोई यदि कोई राशि तीन वर्षों में 2700 रुपये से बढ़कर 6400, तो ये जो 2700 रुपया था जो बढ़कर 6400 हो गया, ये 2700 रुपया आपका होता है मूलधन। निवेश की गई राशि को मूलधन कहते हैं। तो 2700 रुपया 6400 तब होगा जब आप पैसा निवेश करेंगे, तो ऐसे कंडीशन में ये आपका मिल गया मूलधन। मूलधन कितना? 2700 रुपया, ठीक है। और अब कह रहा है कि 2700 बढ़कर 6400 हो जाती है। ये 6400 हो जाना अगर जिस संख्या में या जिस अमाउंट में फ्यूचर की बात करी हो, समझिएगा कि वो मिश्रधन होगा। 2700 6400 हो गया तो ये 6400 मिश्रधन। किसी किसी को अगर ब्याज भी निकालना हो तो मिश्रधन में मूलधन यानी 6400 में 2700 घटाइएगा तो जो घट के आएगा वो आपका ब्याज होगा। खैर ब्याज की कोई जरूरत नहीं है फिलहाल। आपसे क्या पूछा गया है? आपसे पूछा गया है कि चक्रवृद्धि ब्याज की दर ज्ञात करिए। तो देखिए इस तरह का जब फॉर्मूला हो कि जब मूलधन भी दिया हुआ और मिश्रधन भी दिया हुआ है, फॉर्मूला लगाइए ना, ए बराबर, या ऐसे लगाइए एकदम हिंदी में लिखिए ताकि और समझ में आए, मिश्रधन बराबर मूलधन इंटू वन प्लस दर बटे सौ पर पावर समय। ये फॉर्मूला लगाइएगा, दर का निकल जाएगा वैल्यू। मिश्रधन आपको पता है कि 6400 है, मूलधन आपको पता है कि 2700 है, one plus rate of interest आपको चाहिए, ठीक है। तो अगर चाहिए ना तो इसको एकदम एक अच्छे से करिए, सौ इंटू एक सौ, सौ प्लस दर को आर से डिनोट किया जाता है, सौ गुने एक सौ और सौ प्लस दर, तो सौ प्लस दर को हम आर से डिनोट किए, सौ प्लस आर बटे सौ और पावर टी, टी की वैल्यू तीन वर्ष में into to the power three. यहाँ ध्यान दीजिए ये गुना में इधर भाग में आ जाएगा, यानी चौसठ सौ गुना में है ना, इधर भाग में आ जाएगा सत्ताईस सौ बराबर सौ प्लस आर बटे सौ का क्यू। देखिए यहाँ पर बहुत ही सिंपल वे में तीन जीरो से तीन जीरो कट गया। और आपको पता है हमने घातांक और करनी आपको पढ़ाया है, घातांक और करनी में हमने बोला है कि अगर कोई संख्या के ऊपर पावर तीन हो और उस पावर को इधर लाएंगे, क्योंकि यही तो डिस्टर्ब कर रहा है ना, वैल्यू तभी निकलेगा जब इसको हटाएंगे, तो उधर जो है वो घनमूल का रूप ले लेगा, यानी ऐसे चौसठ बटे सत्ताईस का घनमूल क्या ले लेगा, घनमूल बराबर सौ प्लस आर बटे सौ। यहां ध्यान दीजिए, अब हमको पता है कि चौसठ का घनमूल होता है चार चक सोलह चक चौसठ, यानी चौसठ का घनमूल हुआ चार, सत्ताईस का घनमूल तीन तिया नौ तिया सत्ताईस। घनमूल का मतलब उसको तीन पार्ट में डिवाइड करके एक पार्ट बाहर, तो चौसठ को तीन पार्ट में कैसे करिएगा, चार चक सोलह चक चौसठ और एक चार बाहर निकलिए, सत्ताईस को तीन तिया नौ तिया सत्ताईस, एक तीन बाहर, यानी आपका चौसठ बटे सत्ताईस का घनमूल हो गया चार बटे तीन बराबर सौ प्लस आर बटे सौ। बहुत ही सिंपल, तिरछा तिरछी गुना करिए, सौ गुने सौ गुने चार चार सौ, सौ गुने तीन तीन सौ प्लस तीन इंटू आर थ्री, इसको इधर पकड़ के करिए तो सौ, इसको इधर करिएगा तो चार सौ में तीन सौ गया एक सौ, चार सौ में तीन सौ गया एक सौ, तो आर की वैल्यू सौ बटे तीन यानी तैतीस पूर्णांक एक बटे तीन प्रतिशत। This is the right answer of this question. और लीजिए भाई पहला ही नंबर ऑप्शन हो गया आपका उत्तर। बताइए अब आ रहा है समझ में एकदम कॉन्सेप्ट अच्छे ढंग से। जब मिश्रधन दिया रहे मूलधन दिया रहे, सिंपल सा फॉर्मूला लगाइए ना, मिश्रधन बराबर मूलधन इंटू वन प्लस दर बटे सौ पर पावर समय। कोई MAGIC TRICK की जरूरत नहीं है, अगर हम चाहें तो इस तरह के प्रश्नों को कॉन्सेप्ट पर भी बना सकते हैं, ठीक है। और हमारा तो एक ही मानना है भाई, देखिए कॉन्सेप्ट जब तक आप सीखे हुए नहीं रहेंगे, जैसे किसी चीज को, जैसे देखिए बच्चा जो है, ठीक है, दौड़ता तब है जब उसको चलने के लिए आता है, सिंपल सी बात है ना। जैसे मान लो कि किसी बच्चे को दौड़ाना है तो भाई वो दौड़ेगा तब ना, पहले खड़ा तो हो जाए, पहले एक दो डे एक दो कदम बढ़ा तो ले, फिर दौड़ जाएगा। तो वही है, दौड़ना को अगर हम ट्रिक से डिनोट करते हैं और चलना को अगर बेसिक से डिनोट करते हैं तो दौड़िएगा तभी जब अच्छे से चलने आएगा, ठीक है। ये बिल्कुल यहाँ तक समझ में आ रहा होगा बारीकी के साथ। चलिए एक और सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर, सेम टू सेम दो एक ही तरह के जब भी हम लाते हैं तीन चार क्वेश्चन लाते हैं ताकि आपको भी परेशानी ना हो और हमें भी परेशानी ना हो। कह रहा है यदि ब्याज की गणना प्रति वर्ष के आधार पर की जाए तो आठ हजार रुपये की राशि अठासी सौ। देखिए आठ हजार का अमाउंट, आठ हजार का अमाउंट बढ़कर हो गया अठासी सौ बीस, यानी आठ हजार आपका हो गया मूलधन और अठासी सौ बीस, ठीक है। आपका जो मूलधन हो गया वो प्रश्न में हो गया आठ हजार और आपका जो मिश्रधन हो गया, ठीक है, वो आपका हो गया अट्ठासी सौ बीस। ये दो लाइन एकदम ध्यान रखिएगा। कह रहा है यदि आठ आठ हजार रुपये की राशि दो वर्षों में अट्ठासी सौ बीस हो जाती है तो चक्रवृद्धि ब्याज की दर, एक ही फॉर्मूला लगाइए ना, अगर मूलधन और मिश्रधन दोनों दिया रहे तो ये वाला फॉर्मूला मिश्रधन बराबर वही इसको इंग्लिश में लिख रहे हैं वन प्लस आर बटे सौ पर पावर टी। जो भी पूछे, चाहे दर पूछे या समय पूछे, उससे दिक्कत नहीं है। दर भी पूछेगा तभी यही फॉर्मूला लगाना है, समय भी पूछेगा तब भी यही। अगर मिश्रधन और मूलधन दिया रहे, कंपाउंड इंटरेस्ट की बात करें तो ए बराबर P into one plus R बटे सौ टू दी पावर टी। आपको पता है कि मिस-, मिश्रधन जो होता है वो बड़ा वाला होता है, यानी इसको यहाँ लिखिए अठासी सौ बीस, ठीक है, और यहाँ पर मूलधन आठ हजार है। आप चाहिए तो देखिए DIRECT अगर आप इसको चाहें तो इसको मॉडिफाई भी कर सकते हैं कि ए, देखिए इस, इसी फॉर्मूला को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ए बटे, ये गुना में इधर भाग में, ए बटे पी बराबर सौ प्लस आर बटे सौ टू दी पावर टी। ये मॉडिफिकेशन हो गया भाई, ठीक है। मिश्रधन बटे मूलधन बराबर सौ प्लस दर बटे सौ पर पावर समय। ये बस कुछ नहीं है, इसी चीज को जो है ना हमने मॉडिफाई कर दिया। जैसे देखते हैं किसी चीज को हम खरीदते हैं तो मॉडिफिकेशन आता है, साल दो साल बाद उसका मॉडल चेंज हो जाता है, कंटेंट वही रहता है लेकिन उसका, उसको अलग तरीके से दर्शाया जाता है। तो इस पर बनाइए या इस पर बनाइए, दोनों एक ही चीज है। आपको ए की वैल्यू पता है अट्ठासी सौ बीस, पी की वैल्यू आठ हजार, ठीक है, ए की वैल्यू अट्ठासी सौ बीस, पी की वैल्यू आठ हजार और सौ प्लस दर, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, ठीक है, रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको गिवन, अच्छा रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको चाहिए, चलो कोई बात नहीं, सौ प्लस आर बटे सौ पर पावर टी, और टी कितने वर्षों के लिए, ये दो वर्ष का प्रश्न है तो दो कर दिए हम। यहाँ देखो कलर चेंज कर लेते हैं ताकि आपको समझदारी अच्छे से आ जाए। जीरो से जीरो, अब कहिए सर आठ सौ बिरासी किसी का वर्गमूल नहीं है, आठ सौ भी किसी का वर्गमूल नहीं है, क्योंकि इधर दो है, इसको इधर लाइएगा तो रूट में आ जाएगा, तो दो से काटिए ना, चार सौ इकतालीस होगा और इधर चार सौ होगा, यानी आप इसको ये देखिए बहुत ही सिंपल वे में कट गया। जैसे आठ सौ बिरासी किसी का वर्गमूल नहीं है, अब ये दो है इधर वर्गमूल, इधर स्क्वायर है, इसको उधर पकड़िएगा तो रूट में जाएगा ना, तो हम दो से काट दिए, अच्छे तरीके से कट भी गया। यानी ये स्क्वायर है, अगर इसको इधर लाएंगे तो ये ऐसे होगा, under root four four one by four hundred बराबर सौ प्लस आर बटे सौ। देखो ध्यान से माय डियर, चार सौ इकतालीस का वर्गमूल होता है इक्कीस और चार सौ का वर्गमूल होता है बीस, तो हमने यहां पर लिख दिया बीस बराबर सौ प्लस आर बटे सौ, ठीक है, बीस पचे सौ, चाहे तो डायरेक्टली नीचे नीचे काट भी सकते हैं। अब तिरछा तिरछी गुना इक्कीस पचे एक सौ पांच बराबर सौ प्लस आर, ये प्लस में इधर आएगा माइनस में, तो आर बराबर एक सौ पांच में सौ गया। ये प्रश्न का उत्तर हो गया रेट ऑफ इंटरेस्ट फाइव परसेंट। आप यहां पर प्रतिशत लगा दीजिए तो और अच्छी बात है। समझ में आ रहा है? गणित माने तो मक्खन, ठीक है, गणित माने तो मक्खन। ओके माय डियर स्टूडेंट, एकदम पाँच से छः क्लास में, छः छः क्लास में आपका कंपाउंड इंटरेस्ट खत्म कर देंगे। उसके बाद एक स्पेशल मैराथन लगवाएंगे। ये तीसरी क्लास है, तीन क्लास और कम से कम, ठीक है, छः क्लास में, क्योंकि लगभग अस्सी नब्बे क्वेश्चन को डील करेंगे हम लोग कंपाउंड इंटरेस्ट में। तो अभी तो ट्वेंटी सिक्स पे ही आए हम लोग, तो मेरे हिसाब से अस्सी क्लास, अस्सी, सॉरी अस्सी क्लास नहीं, अस्सी क्वेश्चन काफ़ी है। और उसके बाद एक स्पेशल टाइप बाय टाइप जो छोटे छोटे ट्रिक्स एंड टिप्स होते हैं ना कंपाउंड इंटरेस्ट में, वो स्पेशल हम आपके लिए लेकर आएंगे। तो फिलहाल यहाँ तक आपको एकदम किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं लग रहा होगा, लग रहा होगा कि सर हाँ सीख रहे हैं, आप बता रहे हैं और हम समझ रहे हैं, ठीक है। यहाँ तक दिक्कत। आगे बढ़े, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, चक्रवृद्धि ब्याज के किस वार्षिक दर से तेईस सौ रुपये की धनराशि बढ़कर पच्चीस सौ हो गई? तो तेईस सौ क्या, तेईस सौ चार रुपये क्या है मूलधन, पच्चीस सौ क्या है मिश्रधन। फॉर्मूला ही लगाइए ना, मिश्रधन बटे मूलधन बराबर सौ प्लस आर बटे सौ पर पावर टी, यही है ना। देखिए मिश्रधन बटे मूलधन बराबर सौ प्लस आर, ये कहाँ से निकला सर? ये इसी फॉर्मूला से इसको हमने यहाँ मॉडिफाई किया है, कुछ नया नहीं है ये। ये गुना में था, इसको भाग में कर दिए, सौ गुने एक सौ प्लस आर, सौ प्लस आर बटे सौ पर पावर, मॉडिफिकेशन, बाकी कुछ नहीं है, ठीक है। चलिए, तो यहां पर आपको पता है कि मिश्रधन बड़ा वाला होता है, तो हमने पच्चीस सौ यहां पर रखा, ठीक है। मिश्रधन क्या होता है? बड़ा वाला, तो हमने पच्चीस सौ यहां पर रखा। मूलधन जो होता है वो छोटा वाला, तेईस सौ चार हमने यहां पर रखा। सौ प्लस आर हमें चाहिए क्योंकि पूछ रहा है दर चाहिए, और ये कितने का स्क्वायर। अब बताइए पच्चीस सौ का वर्गमूल हमको लगता है कि पचास होगा, ठीक है, और तेईस सौ चार किसका होगा? अड़तालीस का। थोड़ा सा देखने दीजिए, हमारे हिसाब से हमें तो अड़तालीस का ही लग रहा है। एक सेकेंड, forty eight into forty eight, हाँ तेईस सौ चार, ये पच्चीस सौ, अब ये रूट में है ना, ये वर्गमूल में आ जाएगा, इधर रूट हटेगा तो वर्गमूल में आएगा। पच्चीस सौ बटे तेईस सौ चार बराबर सौ, अब इसकी कोई आवश्यकता नहीं क्योंकि स्क्वायर तो हट ही गया, सौ प्लस आर बटे सौ। देखो जी, ये पच्चीस सौ का वर्गमूल होता है पचास और तेईस सौ चार का वर्गमूल होता है अड़तालीस, बराबर सौ प्लस आर बटे सौ, ठीक है। बहुत ही सिंपल, हमने क्या कर दिया कि काट डाला, ऐसे काटने की कोई जरूरत नहीं है, बहुत ही आसानी। पचास गुने सौ करेंगे तो आ जाएगा पाँच हजार बराबर अड़तालीस गुने सौ करेंगे तो आ जाएगा अड़तालीस सौ, अब प्लस अड़तालीस गुने आर करेंगे तो आ जाएगा अड़तालीस आर, ये इधर करेंगे तो अड़तालीस आर बराबर जो होगा वो होगा पाँच हज़ार में अड़तालीस हो गया दो सौ, तो आर की वैल्यू लिखेंगे तो दो सौ बटे अड़तालीस करेंगे, चार से काटेंगे पचास बार में, बारह बार में, ठीक है, पच्चीस बार में, छः बार में, यानी ट्वेंटी फाइव बाई सिक्स करेंगे तो चार पूर्णांक एक बटे छः प्रतिशत कहीं ना कहीं तो जरूर ऑप्शन में होगा जी, बिल्कुल है।
समझ में आ रहा है यहाँ तक? बिल्कुल बारीकी से आपको समझ में आ रहा होगा। यस या नो में जवाब दीजिए सब लोग। आ रहा है? पक्का लॉक करें। तो ये 27 नंबर क्वेश्चन था कंपाउंड इंटरेस्ट चक्रवृद्धि ब्याज का। ये बहुत ही उम्दा प्रश्न है, ऐसे प्रश्न बहुत कंफ्यूज करता है, लेकिन कुछ नहीं, हम एकदम शॉर्टकट मत मानकर चलिए, एक बहुत ही बेहतर कॉन्सेप्ट दे रहे हैं। आप अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा नीचे कमेंट करके, लाइक करके, शेयर करके, कमेंट अपना फीडबैक बिल्कुल दीजिएगा। चलिए 28 नंबर सवाल पे हम आते हैं। हम आपको थोड़ा समय देते हैं, इसको देखिए तो जरा बनेगा ये, थोड़ा सा यस या नो में जवाब दीजिए सब लोग कमेंट में। बत्तीस सौ की राशि दस प्रतिशत वार्षिक दर पर, वार्षिक दर पर, ये ऐसे ही है, वार्षिक दर के आधार पर चक्रवृद्धि ब्याज पर निवेश करने पर तैंतीस सौ बासठ रुपया हो जाता है। तैंतीस सौ बासठ मिश्रधन, ठीक है, तैंतीस सौ बासठ क्या होगा मिश्रधन, और बत्तीस सौ क्या मूलधन। रेट ऑफ इंटरेस्ट दस परसेंट, कितने वर्षों के लिए? अच्छा, इस बार रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया हुआ है, इस बार निवेश की गई अवधि पूछ रहा है। कोई बात नहीं, हमने शुरू में ही बोला था कि अगर मूलधन और मिश्रधन दिया रहे, प्रश्न अगर चक्रवृद्धि ब्याज का हो, उसके बाद या तो समय पूछ ले या तो दर पूछ ले, एक ही फॉर्मूला, ए बटे पी बराबर सौ प्लस आर बटे सौ पर पावर टी। ये एक फॉर्मूला आपको बहुत कुछ सिखा देगा। तैतीस सौ बासठ है भाई ऊपर, बत्तीस सौ नीचे है, बराबर सौ प्लस आर, आर की वैल्यू हमें गिवन है कितना, दस परसेंट बटे सौ टू दी पावर टी। आपको पता है कि सौ प्लस आर बटे सौ करेंगे, ठीक है, तो सीधे एक सौ दस बटे सौ लिख दें, क्यों टाइम वेस्ट करना। सौ रेट का, रेट की वैल्यू हमें पता ही कि दस परसेंट है, जीरो से जीरो। अब देखिएगा कि ग्यारह बटे दस पर पावर टी है, बत्तीस, नहीं नहीं नहीं, ये बत्तीस सौ की राशि होनी चाहिए, ते हमको तो लग रहा है एक हजार यहाँ पर होना चाहिए। रुकिएगा, थोड़ा सा कैलकुलेशन गलत लग रहा है हमको। तैतीस बासठ भागे तीन, नहीं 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 नहीं, यहाँ तक तो ठीक है बिल्कुल ठीक है। अगर बत्तीस सौ को दस के फॉर्मेट में कैसे लाएंगे, बत्तीस सौ की राशि दस प्रतिशत, जी हाँ, दस प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर निवेश करने पर तैंतीस सौ बासठ रुपया हो जाता है। तो कह रहे हैं निवेश की गई अवधि क्या होगी, ठीक है। तो थोड़ा सा रुकिएगा, प्रश्न गलत तो नहीं है। तेरह सौ इकतीस, हाँ गुने, नहीं नहीं ये है क्या, तैतीस सौ तीन तीन छः चार दस दो बारह। थोड़ा सा इस प्रश्न में मुझे मिस्टेक लग रहा है, कहीं ना कहीं कुछ तो कंटेंट गड़बड़ है। बत्तीस सौ की राशि दस प्रतिशत वार्षिक दर पर आ, निवेश करने पर तैतीस सौ बासठ रुपया हो जाती है। देखो भाई, अगर एक वर्ष के लिए भी निवेश करेगा ना बत्तीस सौ रुपया, तो बत्तीस सौ का तो हमको लगता है कि आ, हमको लगता है कि तैतीस सौ बासठ भी अगर होगा तो ग्यारह, रुकिएगा थोड़ा सा हमें समय दीजिए, कहीं ना कहीं कंटेंट में मिस्टेक है, ठीक है। तेरह सौ इकतीस होगा, ठीक है। बत्तीस सौ रुपये की राशि, अच्छा अगर हम ब्याज निकाल ले तब भी नहीं होगा, हमको लगता है तीन सौ बासठ रुपया हो जाएगा ब्याज। नहीं रुकिएगा, इस प्रश्न को हम होल्ड पे रखते हैं कुछ देर के लिए, होल्ड पे। ऐसा नहीं हम करें कि गलत है, हम एक बार अपने बुक से मिला लेंगे कि क्या क्वेश्चन सही है, तब हम इसको बनाएंगे, ठीक है। टेंशन मत लीजिए, बहुत बड़ा इशू नहीं है, होल्ड पे हमने इसको रखा है क्योंकि एक बार हम इसको मिला ले, क्योंकि देखिए यहाँ पर क्या है ना कि ये ग्यारह बटे दस पर पावर अगर तीन भी होता है या एक भी होता है या दो भी होता है तो ये इस फॉर्मेट में कटना चाहिए। जैसे अगर हम इसको काटते हैं, ठीक है, तो चार से काटे तो ये आठ सौ आया, ये चार से काटेंगे, ठीक है, तो ये चार सौ कटेगा ही नहीं। मान लीजिए दो से भी काटे तो सोलह सौ आएगा। अच्छा इस एक बार और करके देखते हैं, दो से इसको काटे, सोलह दूनी बत्तीस, आठ दूनी सोलह, अच्छा ये सोलह सौ इक्यासी आ गया, ठीक है। तो आपका ये जो आ गया सोलह सौ इक्यासी आ गया, हम्म, क्योंकि बेस बराबर होना चाहिए ना दोनों तरफ। हम्म, सोलह सौ इक्यासी आ गया, उसके बाद ये कटेगा नहीं। अच्छा ये ऐसे हो सकता है कि इकतालीस बटे चालीस का स्क्वायर, तब भी नहीं होगा। चलिए इसको होल्ड पे रहने दीजिए इस प्रश्न को, अगले सवाल में हम इसको देखते हैं, ठीक है। टेंशन की बात नहीं है, ठीक है, क्वेश्चन में ही होगा कहीं थोड़ा बहुत मिस्टेक, अगर वैसा रहा तो हम इसको दोबारा देख लेंगे। कितने समय में 2000 की धनराशि 10% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से, देखिए 2000 वाला 10% के हिसाब से 2400 हो जाएगा, वो 3200 वाला कैसे तैंतीस सौ बासठ होगा, वो भी क्योंकि रेट ऑफ अगर एक साल का भी 3200 रुपया का एक साल का 10% के हिसाब से निकाले तो 3200 का 10% के हिसाब से 320 रुपया तो ऐसी साधारण ब्याज ही होता है, तो वैसे ही पैंतीस हो जाएगा। थोड़ा सा मिस्टेक होगा क्वेश्चन में, तो ये फिर से फॉर्मूला लगाइए। देखिए ब्याज, यदि ब्याज वार्षिक, देखिए वही फॉर्मूला लगाइए, ए बराबर ए बटे पी बराबर सौ प्लस आर बटे सौ पर पावर टी। देखिए इस प्रश्न में कोई दिक्कत नहीं होगा, तुरंत कितने समय में 2000 की राशि 2420, यानी मिश्रधन 2420, मूलधन 2000, ठीक है, और 100 प्लस आर करेंगे तो 100 प्लस 10 करेंगे तो 110 हो जाएगा ना, क्योंकि आर की वैल्यू क्या है 10 है, तो 100 प्लस 10 110 बटे 100 और पावर टी। देखो जीरो से जीरो कट गया, ये जीरो से जीरो कट गया, ठीक है, ये हो जाएगा दो बार में 121 और ये 100, देखो 121 तुरंत बन जाएगा, जब क्वेश्चन सही रहेगा ना तो तुरंत बनेगा, बराबर ग्यारह बटे दस पर, सॉरी ग्यारह बटे ग्यारह बटे दस पर पावर टी। अब देखिए अब क्या है कि ये ग्यारह बटे दस है, ठीक है, ये ग्यारह बटे, ओहो भावुक हो जाते हैं बहुत ज्यादा, ये ग्यारह बटे दस है और ये एक सौ इक्कीस बटे सौ है, तो क्या एक सौ इक्कीस बटे सौ को ग्यारह बटे दस का स्क्वायर नहीं लिख सकते हैं? एक सौ इक्कीस बटे सौ को नहीं लिख सकते हैं, ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस, दस का स्क्वायर सौ बराबर ग्यारह बटे दस पर पावर टी। घातांक और करनी आपने पढ़ा है, हमने ये पढ़ा है कि सर जब बेस बराबर हो, जब आधार बराबर हो तो पावर को भी बराबर कह सकते हैं। तो ग्यारह बटे दस, ग्यारह बटे दस दोनों तरफ बराबर है, तो क्या लिख नहीं सकते टी बराबर टू ईयर्स? देखिए इसमें कोई दिक्कत नहीं ना हुआ, सेम क्वेश्चन वही था, लेकिन उसमें हमें लग रहा है कि प्रश्न में थोड़ा सा मिस्टेक था, इसलिए हमने उसको होल्ड पे डाल दिया। क्लियर है यहाँ तक? एकदम फुल कॉन्फिडेंस के साथ आप इस प्रश्न को सीख पा रहे हैं, हमें नहीं लग रहा है कि दोबारा कभी इस तरह के प्रश्नों में आपको दिक्कत होगा। ठीक है, अभी दो तीन और अच्छे अच्छे प्रश्नों को डील करते हैं। देखिए यहाँ पर कितने समय में एक हजार रुपये की राशि बीस प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से तेरह सौ इकतीस रुपये हो जाएगी, जबकि ब्याज छमाही संयोजन हो, कोई बात नहीं। हमें पता है कि आपको पता है कि ब्याज अगर छमाही संयोजन हो, ठीक है, तो छमाही में समय में दो से गुना किया जाता है और दर कितना है बीस है ना, बीस में दर में दो से भाग दिया जाता है, यानी समय आपका हो जाएगा टू टी। जहां पर टी लगा रहे थे अब टू टी लगाइएगा, क्यों? क्योंकि ब्याज छमाही संयोजन है ना। तो देखिए ए बटे पी बराबर सौ प्लस आर बटे सौ टू दी पावर टी लगेगा, टू टी लगेगा। ए की वैल्यू तेरह सौ इकतीस, पी की वैल्यू एक हजार, ठीक है, बराबर सौ प्लस रेट ऑफ इंटरेस्ट बीस बटे सौ और इसके ऊपर पावर क्या लगाएंगे टू टी। क्यों? क्योंकि ब्याज छमाही संयोजन हो तो समय दुगना हो जाता है। ठीक है, अब देखिए ये हो जाएगा, ये सीधे 120 लिख दें, टाइम वेस्ट करने से अच्छा है, क्योंकि सौ, सौ प्लस आर करेंगे ना तो आर की वैल्यू 20 है, 20 चेक 120, 20 पच्चीस सौ, ये हो जाएगा। कितने समय में एक हजार रुपये की राशि बीस प्रतिशत वार्षिक दर से तेरह सौ इकतीस हो जाएगी, जबकि ब्याज प्रति छमाही संयोजन हो।
अच्छा बीस परसेंट नहीं है, गलती फिर से गलत, ये बीस परसेंट संयोजन नहीं होगा, ये दस परसेंट संयोजन होगा, क्योंकि छः बट्टे पाँच है और यहाँ ग्यारह बट्टे दस होगा, दैट्स नॉट पॉसिबल. सब लोग दस परसेंट करिएगा जी, ठीक है। ओ हो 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 हो, गलती हमारा ही था, गलती हमारा ही था यार, देख लो देख लो देख लो देख लो, कहाँ गलती, दर तो ऐसे भी दस परसेंट ही है, हमने ध्यान ही नहीं दिया, इसको ही कहते हैं बड़ा वाला गलती से मिस्टेक। हमने बीस हम क्यों लगा रहे हैं, जब हम समय में दो से गुना किए तो दर में दो से भाग भी तो किए, वही हमको लगा कहाँ गलती से मिस्टेक हो गया भाई, बार बार हमसे क्यों गलती हो रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। तो 100 प्लस आर करेंगे तो 100 प्लस, अब 20 नहीं करेंगे ना, क्यों, क्योंकि हमने समय में दो से गुना दे दिया, दर में दो से भाग, तो दर तो हमारा 10 परसेंट हुआ, तो 100 प्लस 10 110 बटे सौ, लेकिन यहाँ टू टी, क्यों, क्योंकि दर को हमने आधा किया, दर को हमने 10 परसेंट किया, तो समय में दो से गुना। Point to be noted my dear student. अब देखो एकदम बारीकी से एक का जीरो उठा दो, तेरह सौ इकतीस बटे एक हजार को लिख सकते हैं ग्यारह बटे दस का क्यू कर लीजिए, ग्यारह का क्यू तेरह सौ इकतीस आएगा, दस का क्यू होता है एक हजार बराबर ग्यारह बटे दस पे पावर टू टी। बहुत ही अद्भुत सवाल था ये अभी आज का। आधार हमारा सेम हो चुका है, ग्यारह बटे दस, ग्यारह बटे दस दोनों तरफ, तो पावर सेम कर दीजिए, इधर पावर तीन है, इधर टू टी है, यानी टू टी बराबर three, then T is equal to three by two, option में है एक पूर्णांक एक बटे दो समय, एक बट एक पूर्णांक एक बटे दो वर्ष। हमें भी लगा कहाँ मिस्टेक हो गया भाई, हमने इस पर तो ध्यान ही नहीं दिया कि हमने दर को तो आधा कर रखा है, हम वहां बीस लगा रहे थे। समझ में आ रहा है? सिर्फ एक क्वेश्चन आज होल्ड पे रखा गया, वो भी उस, उसकी हरकत, उसकी गलती की वजह से, ठीक है, हमारे तरफ से कोई मिस्टेक नहीं था। एक होता है ना कि भाई हमने कर दिया, ऐसा कुछ नहीं, टाइपिंग मिस्टेक है, ठीक है, इसलिए हमने उस प्रश्न को होल्ड पे डाल दिया, ठीक है, कि जाओ भाई तुम साइड भाग जाओ। एक और सवाल, एक बेहतरीन सवाल, यदि ब्याज अर्धवार्षिक जोड़ा जाए, क्लियर कह रहे हैं भाई, ब्याज अर्धवार्षिक जोड़ेंगे, ब्याज अर्धवार्षिक जोड़िएगा तो समय में दो से गुना और आर दर में दो से भाग, ये दो लाइन याद रखना। यदि ब्याज अर्धवार्षिक जोड़ा जाए तो अस्सी हजार रुपये की धनराशि दस प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से कितने समय में बिरानवे हजार छह सौ दस हो जाएगा। तो ए बटे पी बराबर सौ प्लस आर बटे सौ पर पावर टी, ए जो है वो बिरानवे हजार छह सौ दस और पी अस्सी हजार बराबर सौ प्लस दर की वैल्यू, देखो दर अब आधा हो जाएगा ना, रेट में हमें दो से भाग देना है, तो सौ प्लस पाँच बटे सौ और समय में दो से गुना करना है, तो ये हो जाएगा टू टी और ये हो जाएगा पाँच परसेंट, एकदम ध्यान से क्लियरिटी के साथ, बटे टू टी, ठीक है, तो ये हो जाएगा। अच्छा इसको DIRECT एक सौ पाँच बटे सौ लिखे, क्योंकि जुटेगा तो एक सौ पाँच बटे सौ हो जाएगा, ये इक्कीस बार में और ये बीस बार में, ये भी जीरो से जीरो कट गया, तो बिरानवे इकसठ बटे आठ हजार बराबर इक्कीस बटे बीस पर पावर टू टी। ध्यान रखना माय डियर स्टूडेंट कि बिरानवे इकसठ बटे आठ हज़ार जहाँ पर है तो बिरानवे इकसठ जो होता है वो इक्कीस बटे बीस का क्यू होता है। कैसे? इक्कीस का क्यू करके देख लीजिए आप बिरानवे इकसठ होगा, और बीस का क्यू करके देख लीजिए आप आठ हज़ार होगा। इक्कीस का क्यू बिरानवे इकसठ और बीस का क्यू आठ हज़ार बराबर इक्कीस बटे बीस पर पावर टू टी। यहाँ देखना माय डियर स्टूडेंट, अब अब हमारा क्या दिखा, अब हमें दिखा कि सर दोनों तरफ बेस जो है वो इक्वल हो गया, आधार इक्वल हो गया, तो पावर इक्वल कर दीजिए, यानी टू टी बराबर three, then T is equal to three by two is equal to एक पूर्णांक एक बटे दो। ठीक है, ये यहां तक आज का क्लियर हुआ, समझ रहे हैं? तो आज का सेशन यहां तक आपके लिए बहुत ही अद्भुत, बहुत ही शानदार। अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर करना आपकी जिम्मेदारी है, ताकि अगला सेशन हम जल्द से जल्द आपके लिए लेकर आए। और अगला एक बूस्टर क्लास होने वाला है tricky math. Okay, bye bye, take care, मिलते हैं अगले क्लास में।